दोस्तों अगर आप भी बिहार बोर्ड से 2023 से 25 सेशन में अपना इंटर में एडमिशन करवाना चाहते हैं तो आप सबके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। वैसे तमाम छात्र छात्रा के लिए जिन्होंने अभी तक अपना एडमिशन इंटर में नहीं करवाए हैं, तो उन सभी स्टूडेंट को एक बार फिर से बिहार बोर्ड के द्वारा मौका दिया गया है और आप अपना एडमिशन इंटर में करवा सकते हैं। तो इसके लिए कौन कौन स्टूडेंट ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और किस किस स्टूडेंट का इसमें एडमिशन होगा, जिसकी जानकारी हम ऑलरेडी वीडियो बनाकर दे चुके हैं, तो उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, वहां से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। या फिर हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उस वीडियो का लिंक दे दिए हैं, वहां से भी आप उस वीडियो को देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि आपको इंटर में स्पोर्ट एडमिशन करवाने के लिए क्या क्या करना होगा। तो आज के हम इस वीडियो में इंटर स्पोर्ट एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन करने का फुल प्रोसेस बताएंगे, तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ताकि जिस भी स्टूडेंट का एडमिशन अभी तक नहीं हो पाया है वो सभी स्टूडेंट अपना एडमिशन करवा सके। तो चलिए बिना देरी किए हुए आज के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको बिहार बोर्ड से इंटर में स्पोर्ट एडमिशन लेने के लिए सबसे पहले आपको ओ एफ एस एस के वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन करना होगा। तो आपको ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में गूगल को ओपन करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में सर्च करना होगा ओ एफ एस एस। जैसे ही आप ओ एफ एस एस लिखकर सर्च करेंगे, आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक न्यू इंटरफेस शो होगा और यहाँ पर जो सबसे पहले नंबर पर ओ एफ एस एस का लिंक मिल रहा है, इस वाले लिंक पर क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप ओ एफ एस एस के ऑफिशियल वेबसाइट पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो इस वेबसाइट का लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिए हैं, वहां से भी आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इस वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना होगा। नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, इंटरमीडिएट कॉलेज एवं स्कूलों में स्पोर्ट नामांकन के लिए फॉर्म भरने के लिए यहाँ क्लिक करें। इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। नीचे आइएगा तो यहाँ पर जो ये बॉक्स मिल रहा है, इस बॉक्स में आपको चेकआउट करना होगा। इस बॉक्स में चेकआउट करने के बाद यहाँ पर जो एक ऑप्शन मिलेगा आवेदन करने हेतु यहाँ क्लिक करें, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको इस फॉर्म को फिलअप करना होगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ईयर ऑफ पासिंग सेलेक्ट करना होगा। उसके लिए यहाँ पर आपको सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने सारे ऑप्शन खुलकर आ जाएंगे। तो आप जिस भी वर्ष टेंथ का एग्जाम पास हुए थे वो वर्ष यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एनुअल एग्जाम पास किए थे या कंपार्टमेंटल, वो यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। तो अगर आप एनुअल पास किए होंगे तो यहाँ पर एनुअल पहले से ही सिलेक्ट रहेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ डालने का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आप अपना डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लीजिएगा। डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको रोल कोड डालने का ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको रोल नंबर डालना होगा। तो जैसे ही आप रोल कोड रोल नंबर डालिएगा यहाँ पर आपका सारा डिटेल्स ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एक फ़ोटो अपलोड करना होगा। तो उसके लिए यहाँ पर चूज फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपके फाइल्स में जहां भी आपका फोटो होगा वहां से आप पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड कर लीजिएगा। उसके बाद आपको नीचे आना होगा। नीचे आइएगा तो यहाँ पर ये सारा डिटेल्स आपका पहले से ही फिलअप रहेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको विद्यालय का पता डालना होगा, यानी कि आपका स्कूल जहाँ पर भी होगा उसका एड्रेस यहाँ डालना होगा। उसके बाद आप उस स्कूल में किस वर्ष एडमिशन करवाए थे वो यहाँ से सिलेक्ट करना होगा। तो आप जिस भी वर्ष वहाँ पे एडमिशन करवाए थे वो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना होगा। नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपका ये सारा डिटेल्स पहले से ही फिलअप रहेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको रिलीजन सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप अपना रिलीजन सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर अगर आपको ब्लड ग्रुप पता है तो यहाँ से आप अपना ब्लड ग्रुप सेलेक्ट कर लीजिएगा, वरना आप इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आ जाना होगा। नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं उस डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट होने के बाद यहाँ पर आपको ब्लॉक का नाम सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आप अपना ब्लॉक का नाम सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एड्रेस डालना होगा, तो इस तरह से आप अपना एड्रेस फिलअप कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको पिन कोड डालने का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर क्लिक करके आप अपना पिन कोड डाल लीजिएगा। पिन कोड इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एक ईमेल आईडी डालना है। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना होगा। नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको आधार नंबर डालने का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आप अपना आधार नंबर डाल लीजिएगा। आधार नंबर इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना होगा और ये जो बॉक्स दिख रहा है इस बॉक्स में आपको चेकआउट नहीं करना है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे गलती करते हैं कि इस बॉक्स में चेकआउट कर देते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रहे कि इस बॉक्स में आपको चेकआउट नहीं करना है और यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है। नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपका कास्ट कैटेगरी पहले से ही सिलेक्ट रहेगा, तो यहाँ पर आपको नीचे आ जाना होगा। नीचे आइएगा तो यहाँ पर जो दो बॉक्स मिल रहा है इस दोनों बॉक्स में आपको चेकआउट करना होगा। इस दोनों बॉक्स में चेकआउट करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, आवेदन शुल्क तीन सौ पचास रुपये जमा करने हेतु यहाँ क्लिक करें। इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको फुल मार्क्स और टोटल मार्क्स के रिगार्डिंग गाइडलाइन आ जाएगा, तो यहाँ पर आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा और उसके बाद यहाँ पर आपको प्रीव्यू पेज ओपन होगा, तो यहाँ पर आपको सारे डिटेल्स को अच्छे तरीके से मिलान कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक मिलेगा कंफर्म का और दूसरा मिलेगा बैक टू मॉडिफाई का। तो यहाँ पर आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक ऑप्शन खुलेगा, तो यहाँ पर आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से एक ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर भी आपको ओके कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को डाल करके आपको मोबाइल नंबर वेरीफाई करना होगा। मोबाइल नंबर वेरीफाई होने के बाद आपके सामने पेमेंट वाला पेज ओपन होगा, तो वहां पर आपको साढ़े तीन सौ रुपये का पेमेंट कर देना होगा और उसके बाद आपके सामने एक रिसिप्ट निकल जाएगा, उस रिसिप्ट को प्रिंट कर लेना है।
और रिसिप्ट को प्रिंट करने के बाद आपको जिस भी कॉलेज में एडमिशन लेना है उस कॉलेज में जाना होगा और वहां पर जा कर के आपको उस रिसीविंग को जमा करना होगा। और ये जो जमा करने की प्रक्रिया है वो 12 अगस्त तक का है। 12 अगस्त के बाद आप इसके लिए फॉर्म जमा नहीं कर सकते हैं। तो आपको 12 अगस्त से पहले जिस भी कॉलेज में सीट खाली है उस कॉलेज में जा कर के अपना फॉर्म को जमा कर देना है। उसके बाद 13 अगस्त को आपका मेरिट लिस्ट निकलेगा और उस मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा। तो फिर आप कॉलेज में जा करके आप अपना एडमिशन करवा लीजिएगा। तो हमारे पास यहाँ पर किसी भी स्टूडेंट का प्रॉपर डाटा नहीं था, इसके लिए हम आगे का प्रोसेस नहीं बताए हैं, लेकिन हमने जो प्रोसेस आज के इस वीडियो में बताए हैं उस प्रोसेस को फॉलो कीजिएगा तो आप बड़े ही आसानी से स्पोर्ट एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। और एडमिशन से संबंधित अधिक जानकारी के लिए हम एक ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, जिस वीडियो में हम एडमिशन से संबंधित संपूर्ण जानकारी समझाने का प्रयास किया हूँ। तो उस वीडियो का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल रहा होगा, वहां से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोग स्पोर्ट एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन करना सीख गए होंगे। अगर अभी भी किसी प्रकार का मन में कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने का पूरी कोशिश करेंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।